प्रियास है, रवाया है, यह कैसे मार दिया है, बिना ऑक्सीजन के दैनिक भास करके बीरो चीफ के अपने भाई हैं, के दलालों के में चले गए, उसको मार दिया, ऑक्सीजन नहीं लगाया, और सुई रही देगी, अपर लाइट कम होगे हैं, कोई बात है, मेरा लाइट कितना देखिएगा, यह देखिए, यह दो भाई की मौत धानापूर में, मेरा होगे, दानापूर के रेलवेस्ट जो कर भी गया में है, एक भाई कोराना से देख कर गए, दूसरा भाई वहीं पर भाई के मरने के बाद हार डेटेक्ट कर गया, और लोग मत आईएगा भई, इधर बढ़ देखिए, देख रहे हैं, अब दो तीन बात समझे, पहली बात यह समझे कि यह सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोरे देर चुप रहेंगे, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बाइपास में कुछ प्राइबेट होस्पिटल को छोके जिसकी का रेपूटेशन है, जो कंप्रिट रेस्पेक्टेबूल है, मैं उसकी बात नहीं करूँगा, बहुत किलियर हैं, लेकिन बाइपास में और जिसके पास सही काज़ाद नहीं है, लगबग 80-85% जो प्राइबेट होस्पिटल है, वो मौत का ठूनी खेल खेल रहा है, मौत का सौधागर है, बहुत घंदा खेल खेलने का प्रियास किया है, और एक लाक रुपिया थाना को ये लोग हर प्राइबेट होस्पिटल देता है, एक लाक, हर प्राइबेट होस्पिटल का जितना गोरक धंदा है, वो थाना के संदक्चन में होता है, और थाना खूली छूट, थाना जो है, वो धंकाता है, पैसेंट के अटेंडेंडन को, पैसेंट को, दर से कोई बोलता नहीं है, अस्पटाल के खिलाब, और अक्सीजन प्रियास में नहीं था, उसके बावजुद प्रियास, कोरोना पोजिटिव को वहां रख रहा है, हम महिला योग जाएंगे, महनवाधिकार में भी जाएंगे, मेरा सीधा आरोप है, कि सरकार किस अधार पे, बिना कागज के सोचे समझे, पटनास के डियेम सहब से हम आगरा करेंगे, डियेम सहब, और स्वास्त सचीब से आगरा करेंगे, हे स्वास्त सचीब जी, स्वास्त विभाग का काम धन रुटना नहीं है, धन पसू बनना नहीं है, स्वास्त विभाग कीलर विभाग हो गया है, उसका नाम कीलर विभाग रख दिया है, मौत का सोदागर, बहुत के लिए, NMCH में कोई ना जाए और मैं आगरा करूँगा पटना और बिहार की जंता से अपने घर में इलाज कराएं अस्पताल में ना जाएं ऑक्सीजन की वैवस्ता घर में करें और नरंदर मोदी जी से आगरा करेंगे पांच कीलो अनाज के बदले हम सब नेता को दस-दस केजी अनाज देंगे आप कुछ मत करिए आप ऑक्सीजन जीवन रक्षक दवाई डॉक्टर्स और आम लोगों की जिन्दगी बचाने की वैवस्ता कर दीजिए कॉलाप्स हो चुकी कोई फॉन नहीं उठता एनम्च में सुप्रिटेंडेंट मनमानी करता है वो सिर्फ हिटलर के तरह कागजी अखवारी फॉन उठाके रख दिया गया कोई नर्स नहीं है साथ दिनों से कोई डॉक्टर जाते नहीं है और डॉक्टर सहाम लोग आरमडी सी आर का रिपोर्ट लगाकर पोजिटिव हो जाते हैं लगभग दॉक्टर खहते हैं कि मैं आरमडी सी आर पोजिटिव हो गया करमचारी का भी वही हल है और सबसे बड़ा भात सुनें मंगल पांडे जी वाड़ गुआई दस हजार चार हजार रुपया लेकर के सारा एनम सी एज के लोगों ने आज तीवी पर कहा चैनल पे कि हमसे चार हजार दस हजार रुपया लेकर भरती करता है नर्स और कोई नहीं होता है और हमको छोड़ देता है मरने के बाद सारे पेसेंट ने कहा कि हमको कहता है खुद ले जाए जबकि सरकार कहती है मैं ले जाओंगा एक भी लेट्रिंग बात्रूम साप नहीं कुराना से पहले हैजा से मर जाएंगे लोग हलात अच्छे नहीं है एनम सी एच में ताला लगा देना चाहिए या एनम सी एच को आर्मी के हवाले कर देना चाहिए मजिस्टेट के दरोगा के हवाले नहीं ये लोग उल्टे मत पैसंट को धमकाते हैं एनम सी एच में ऑक्सीजन नहीं होती है सिर्फ एलोटमेंट का संख्या गिनाय जाता है ऑक्सीजन नहीं लगाय जाते आदा घंटा चालिस मिनट ऑक्सीजन कुछ लोग को लगा करके ऑक्सीजन बाहर कर दिया जाता है बेज दिया जाता है फिर मैं कह रहा हूँ पटना की जंता से मुझे आपकी चिंता है मैं आपके बेटे के तरह हूँ मैं आपका सेवक हूँ मुझे हर घर के बच्चे, मा, पती, भाई और बेहन की चिंता है यदि जान बचाना हो तो आप इस तुच्चे तब क्या स्पताल में ना जाए अपने घर में इलाज कराए एक आर्मी मैं की बेटी ने आज कहा बहुत किलियर आर्मी मैं की बेटी ने कहा हम पारस गए लूट लिया पारस के बाद एक कौन सा न्यू सेंट्रल में हमसे दो लाग लेके भगा दिया और जब हम आर्मी अपने फिता को लेके हम आए एनम्सीएच जो तीन दिनों से एक भी डॉक्टर हमें नहीं देख रहा है हमको छोड़ दिया हमारी इस्तिती बहुत बुरी है इसी तरह बिदान सभा के पतादिकारी को गैस ऑक्सीजन के वेगर मार दिया कि बिदान सभा के दो दो ट्रैवर का पूरा परिवार संकर्मी तो गिया जो रावरी देवी के साथ भी सब के साथ रहा उसको कोई देखने वाला नहीं है अभी वो आये हुए कि यह सवाल है कि अस्पताल मारती तो है ही धन भी लेती है जान भी लेती है धन और जान और इमान दोनों खतम करती है हम PMCH को IGMS के तक पर आटोनमस अस्पताल बनाने की मांग करते हैं PMCH को आटोनमस बड़ी काप दीसिजन लेकर के आटोनमस करें बहुत किलियर है हम और चौवीस घंते के अंदर तालीस घंते के अंदर तीस ला से गई है नितिस कुमारदी से आगरा करेंगे मंगल पांडे भाई से सबी नेताओं के रिष्टेदारों को NMCH में भरती कराईए मैं जानना चाहूंगा कि भारत में कए परतिसक नेता कोराना से सिकार हुए जीरो पॉइंट थी भी नहीं लेकिन भारत के लगभग मिडिल क्लास और गरीब और आम आदमी परभावित भी भी हुए और मर भी गए क्या कारण है रेमडी सिमिर लेने के बाद वीडियो की मौद CEO की मौद फिर ये रेमडी सिमिर डॉक्टर लिखते क्यों है इस पर बेंट क्यों नहीं लगती छे डोज के बाद वीडियो की मौद हमसे लेगे बैचारे छे डिर वैक्सिन के बाद 50-60 परतिसत लेंस संकर नित हो गया यदि 50 से उपर लेंस संकर मित हो गया तो उसको रेमडी सिमिर नहीं पोजेटिव कर सकता वीडियो की मौद रेमडी सिमिर के बाद क्यों सियो की मौद रेमडी सिमिर के बाद क्यों यह सवाल मेरा बहुत के लिए है आउक्सीजन की काला बजारी 20,000, 10,000, 40,000 में लोग खरिद रहे छोटा बड़ा सिलिंडर अभी तक 30 सिलिंडर हमने 20,000, 10,000, 9,000 में कर दे परे और फिर 100 सलंदर का ओडर दिया हूँ 20,000 से नीचे नहीं आखिर आउक्सीजन होता तो फिर आम लोग सलंदर क्यों खरिदते आउक्सीजन के लिए लोग पागल क्यों है हाजी पूरारा सभी चीलों से पप्पु याजब को आयटी का एक लर्का जो सिल्ली गोड़ी में अपनी मा के लिए तरस रहा है हमको अक्सीजन दे दो अभी बिहाग की सब से मजबूत गायक हमारी नहा राठोर की भाई रिलेटिब बैठे हैं परेशान उनकी मा सीरियस है कोई पूछने वाला नहीं शासाराम के अस्पताल में चली गई आउक्सीजन का क्या होगा नितिजी कहते हैं मैं फ्री है आपके पास नितिजी आईजी एमेस में रेट जॉन, एलो जॉन, आईचियू, एच्डियू, वाइपे वेंटिलेटर सब मिलाकर चारिस्टो बेड है मार्ट, रेट जॉन, एलो जैन, आईचियू, एच्डियू, वाइपे वेंटिलेटर जेनरल बाड ऑक्सीजन साहिट साथ, सो बेड, रेंडी से वेर बहार से लोग खरिते हैं तीज वेंटिलेटर है आपके पास, मार्ट, तीज वेंटिलेटर पी-म्सीय जेनरल बाड ऑक्सीजन साहिट देर सो, बेंटिलेटर बीश, एनम्सीय जेनरल बेड ऑक्सीजन साहिट तीन सो बेंटिलेटर देर सो, एम्स पत्ना बेड ऑक्सीजन तीन सो, बेंटिलेटर तीश रात में मिध्रेश दुबे बगल में शत्यम रात के दो बज़े हमें भेंटी लेटर लेकि आना पड़ा बक्सर के थी उनके लिए बड़े बड़े पत्रकाट ट्वीट कर रहे थे कि सिर्ट ट्वीट करते हैं जान नहीं बचाते हैं टेग करते हैं मुकमंत्री ट्राम निस्टर जान नहीं बचाना और वेंटीरेटर नहीं लेकि हम जाते एक घंटे मोग कलर्स कर जाते हैं 34 साल का लड़का यहां पर पता दिका लिए है आइफूर यह जो पूल बन रहा है एफ कॉन एफ कॉन में चीए मैं वो लड़का उसकी पत्री बेहोस क्या इस्तिती है भाई नितिश्दी आप कहां से फ्री में लब इलाज करेंगे जब आप ऑक्सीजन नहीं दे सकते रेमडी सिविर नहीं दे सकते तो फ्री में लाज क्या जब आप कुकर मुत्ता के तरह इस अस्पताब को बेंच नहीं कर सकते पैसे लेते हैं आपके ड्रक्स इंस्पेक्टर आपके पताती कारी आपका ठाना और फिर लोगों के जान का सौधा करता है यह लोग मौक का सौधा अगर कीलर है कीलर एनम सीच कोई मत जाहिए यह यह हम जानना चाहेंगे यह आपके पास लगबन सभी लोग कहते हैं कि यह दवाई सबसे इंपोर्टेंट और उसके बाद अब डॉक्टर क्या लिख रहे हैं वो देखे डॉक्टर लिख रहे हैं जान बचाने के लिए एक जपान की कंपणी कि आश्चर्ज होगा उसका डिक जपान की कंपणी उसको डॉक्टर लिख रहे हैं डेक्शिंट इन पचास हजार इसका दाम है पचास हजार टोकिलिजम इंजक्शन ये उपर में लिखना सुरू कर दिया अब कह रहे हैं कि यदि आपको जान बचाना हो तो टोकिलिजम लिजी अभी दैनिक भासकर की बड़े रिपोर्टर जिनके पड़िवार के लिए लिखा गया है टोकिलिजम और ये इंडिया से आउट अप मार्केटर एक तारीक के बाद आएगा और इसकी मार्केटिंग सुरू हो गए तोकिलिजम यदि जान बचाना हो तो एक दोज ये नहीं लिजेगा तो जान नहीं बचेगा इसलिए मेरा सिधा अरोप है कम्प्लिट गौर्मेंट ने नरसंगार किया सिस्टम के कारण ये मौत चारो तरफ हुई है अब इलंब स्वास्त बिभाब के सारे पजादिकाली को बदलना चाहिए सस्टमेंट करना चाहिए और इंक्वारी से दफ करना चाहिए कि बिहार के किसी अस्पतालों में इलाज क्यों नहीं है आक्सीजन क्यों नहीं है बेट क्यों नहीं है और नरंदर मोदी जी से हम आगरा करेंगे बिहार को ऑक्सीजन की खपत जितनी है उसका एक हिस्सा भी ऑक्सीजन नहीं है वेंटिलेटर की जौरत जितनी है उसका 1.3 प्रतिशत भी वेंटिलेटर हमारे पास नहीं है और जितना बेट चाहिए हमारे पास उसका 7.2 प्रतिशत ही बेट है का हम जानना चाहेंगे क्या बिहार के आम आदमी के जिन्दगी को बचाने के लिए बिहार को ऑक्सीजन नरंदर मोदी जी आप पुर्ती करेंगे की नहीं और यह जुट्ठा का सरदार बैमान का यह जो डेली 29,000 रेड़ी में सर आगा अरे ओ दादा चोड़ चोड़ मुसेरे भाई मुसे बोलते हैं कि किसी और चीज़ से क्या हुआ रंदी सिविर ब्लैक मार्केटर के हाथ में पूरा का पूरा रंदी सिविर तिससाथ हजार पैसाथ हजार बीस हजार चोवीस हजार बाबन हजार अब हमारे पास लोग रंदी सिविर डॉक्टर ने कहा दिया रंदी सिविर आउट अफ इंडिया और जब नेपाल जाता हूँ तो एक रंदी सिविर का फाइल बाइस हजार तैस हजार और बाइपेपर मिलता है पपूयादर धरान में विराटनगर में नेता ट्वीट का खेल खेलते हैं रंचोर घरचोर यह चोर चोर एक अन्य मार्ग में कैद तो एक फॉर्म होस में कैद बिहार की जन्ता भगबान भरोसे बाहरे बिहार हमें लगता है कि इस कोराना को भी दल में बदल दिया गया और जन्ता को चाहिए आप कोई दबाई लेने की जोरत नहीं है जो भाजपा के लोग है वो कमल चाहप सुमले ठीक हो जाएंगे जो लालतन के लोग है वो लालतन सुमले ठीक हो जाएंगे और जो जदियू के लोग है वो तीर चाहप अपने बच्चों को अपनी माँ को सुगा दे ठीक हो जाएंगे कि इन निताओं ने मान लिया है कि हमारा कमल सुंग लो किसी की मौत नहीं हो इसे लिए हम सारे प्राइबेट नर्सी नहीं हम जो लगभग जिसके पास कागज नहीं है भाइपास में है अन जगह हैं उसको बैंट करने की मांग करते हैं साथ साथ कोराना का इलाज वहां नहीं होना चाहिए अबिलम इंक्वारी की मांग करते हैं हम एनम सी एज को लेकर और अबिलम सबेला प्रियास और अन होस्पिटल की जो मौत हुए है उसका हम इंक्वारी चाहते हैं ब्लैक मार्केटिंग जो ऑक्सीजन और अंची देमिडी सर और जीवन लक्चक दवाई की हो रही है उस पर अभी लम रोक लगे पटना की जंता को ऑक्सीजन मिले मैं ऐसा चाहता हूं उसकी जानमाल की हिपाजत के लिए जनादिकार पार्टी मरकर जी करते यार डंडबार नेहा सिंगी आप ले आते हैं तो जानबच जाएगी मौत मैंने कहा ऐसा नहीं है यदि आप अंदमाई यदि आपको फेथ हो गया कि डॉक्टर निये कह दिया तो निश्चिंट उपसे मेरा दाई तो बनता है उनकी मां को बचाना जब मैं कोमन में और हर्की मां मेरे लिए मां है तो नेहा की मां भी पप्पूया लग की मां उस पर क सब्सक्राइब की मां मैं तो कहते हुँ और माल में धन भी और जान भी के पूरा जिंद्गी को लेक्स कर दिया प्राभेट पटार प्रावेट प्रावेट अस्पताल के खिलाप जंग लगने की जौरत है आरपार चुद लगने की जौरत है लेकिन सैया भेल को तुमाल तो अब डर काहेगा जब प्रावेट अस्पताल की पूरी वसूली सरकार तक पहुँचेगी नेताओ तक और पूरी साथ बिभाग तक तो फिर कौन और पबलिक की दुर्दसा है कापर करू सीनार पिया मुरानर जिसको चुनो जिताती है वो ध्रितरास्ट बन जाता है फिर कापर करू सीनार फिर मौत तो होना ही है भया मैं नितीज कुमार जी से कह दिया कितना बेड है चालिस बेड उनके रेड जॉन, येलो जॉन, आईस्यू, एचेस्ट ब्यू और वाइपो मैं तो कह दिया नितीज कुमार को हिबत है तो चैलेंज शुकार करे माद MBC भी रही मिलता है वेंटी लेटर तीस है प्रणाद मंत्री जी से आगरा करेंगे ये पाँच कीलो चाबल नेताओं को दे दीजी जन्ता पर किर्पा ना करिए 6,000 रुपया गरीब और मिडिल किलास को आप उसके एकाउंट में डालिए और उसका माँ, उसका बेता, उसका फिता बच्चा है बस इसकी उपाई करिए नोक्री और मजदूरी करके भी कहा लेगा बच्चा मेरे सामने बारा लास थे बारा लास बारा लास आज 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 रेल में होस्पिटल में हर दिन साथ-ाठ मौत होगी है दोनों भाई मर गया एक भाई कोराना से दूसरा भाई भाई के मरते हाटे टेक्टर के जिमिया कोई पूछने वड़ा नहीं था यह हाला थे शायर आम आदमी की बात करिए आम आदमी की बात करिए मैंने पहले कहा कि नेताओं की संक्या क्या है